नमस्कार, राम राम साहब। VICS Classes के रीडिंग स्किल सेशन में आपका स्वागत है। आज का article is going to be very interesting. Again philosophy पे है। इमैनुअल कैंट के जो क्रिटिक जो उन्होंने लिखे उन्हीं में से एक की व्याख्या है ये। आ, थोड़ा इसमें लैंग्वेज टिपिकल हो जाती है, तो स्टूडेंट्स को मैं आ, फिर भी कहूँगा ये एक्सट्रीमली डिफ़िकल्ट लेवल के आ, जो होते हैं आर्टिकल्स उनके तहत ही आते हैं। एसएससी के स्टूडेंट्स में फिर भी इतना कुछ इसका नहीं है, लेकिन अगर आप बात करेंगे कैट के स्टूडेंट्स और जो एसबीआई पीओ के स्टूडेंट्स हैं उसमें कई बार ऐसे आर्टिकल्स मैंने देखे हैं। It becomes very difficult to understand for a new student who does not understand what is subjective thinking, objective thinking. मैंने पहले ही बताया था subjective and objective aspect paradigm of things. Subjective जहाँ पे आपकी थॉट्स इन्वॉल्व होती हैं, ऑब्जेक्टिव जहाँ पे आप अपने थॉट्स को किसी चीज़ से अलग करके देखते हैं, दैट इज़ ऑब्जेक्टिव थिंकिंग। तो इस तरीके से सब्जेक्टिविटी एंड ऑब्जेक्टिविटी पे हमारा पहले भी डिस्कशन हो चुका है। आज फिर उन शब्दों का प्रयोग होगा। तो उन शब्दों में खासकर ऐसे जो आर्टिकल्स होते हैं उनमें जो आप साधारणतः जो शब्द देखते हैं उनके डेरिवेशंस का बड़ा प्रयोग होता है। तो कुछ डेरिवेशंस आने वाले हैं इंटरेस्टिंग, आज अभी आप हमारे सामने उसमें हम, हम आ, उसका डिस्कशन करेंगे। जैसे पर्पजिव होता है, पर्पज होता है, उद्देश्य सब जानते हैं, लेकिन उसका जो डेरिवेशन है पर्पजिव और पर्पजिवनेस हमारे सामने कभी ही मुश्किल से आया हुआ होता है, लेकिन उनका अर्थ बिल्कुल डिफरेंट होता है। जैसे प्रायोरिटी है लेकिन प्रायोराई हमारे सामने कभी नहीं आया हुआ होता, सबलाइम आया होता है, सब्लिमिटी वी नेवर डिस्कस्ड। तो ऐसे तीन चार डेरिवेशंस आए हैं, बड़े इंटरेस्टिंग हैं आज के आर्टिकल्स में। तो let's see what it says to us. आज का हमारा आर्टिकल है उसकी हम शुरुआत करते हैं। द पर्पजिवनेस ऑफ नेचर, प्रकृति की जो प्रयोजन है उसकी बात हो रही है। पर्पजिवनेस होता है प्रयोजन, कि आपकी प्रकृति का प्रयोजन क्या है। और पर्पजिव बेसिकली संकल्पशील भी होता है, संकल्प या प्रयोजन, कि प्रकृति का क्या संकल्प है या प्रयोजन है उसके हम बात करेंगे। तो आई थिंक इट्स अ प्रयोजन की बात कर रहा है। प्रकृति को जब हम समझते हैं तो किसी भी चीज़ के समझने के लिए हमें प्रयोजन को समझना होता है। In the critique of power of judgement, जो उन्होंने समीक्षाएं लिखी है पावर ऑफ जजमेंट में, Kant discusses four main ways in which reflecting judgement, now this is again reflective judgment, where you perceive things your own way, और उससे जो जजमेंट पे आप अराइव होते हैं अपने रिफ्लेक्शन से, अपने चिंतन से जो जजमेंट आपका निकालते हैं जिसमें आपकी सोच सम्मिलित होती है, leads us to regard nature as purposive.
हमें लगता है कि जो जितना हम सोचते हैं, जो आसपास हमारे घटित हो रहा है, उसके हिसाब से हमें लगता है कि नेचर का कोई प्रयोजन है या कोई इसका कोई संकल्प है। First it leads us to regard nature as governed by system of empirical laws. हमें कई बार लगता है कि नेचर के कुछ सिस्टम हैं जो कि गवर्न बाय होते हैं एम्पेरिकल लॉज, ऐसे लॉज जिन्हें हमें ऑब्जर्वेशन से और प्रयोग से हम सीख सकते हैं। तो प्रयोग सिद्ध कुछ कानून होते होंगे, तय शुदा कुछ नियम है, प्रयोग सिद्ध तयशुदा कुछ नियम है जिससे नेचर चलती है। Second, it enables us to make aesthetic judgement. और इसी के और दूसरा जो है, ये जो हमारा रिफ्लेक्टिंग जजमेंट है, वो जो प्रकृति की सौंदर्यशील, सौंदर्य को लेकर हमारे जो जजमेंट है उसको भी निर्धारित करता है। Third, it leads us to think organisms as objectively purposive. और अगेन वर्ड आ गया ऑब्जेक्टिवली। तो जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं, ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो होते हैं, आ, मैं क्या कहूँ आपको हिंदी में, ऑर्गेनिजम्स होते हैं प्राणी। जो भी प्राणी है एज ऑब्जेक्टिवली पर्पजिव, यानी कि वो उद्देशात्मक रूप से जो होते हैं वो संकल्पशील होते हैं, उनका कोई उद्देश्य है यहाँ होने का। And fourth, it ultimately leads us to think about final end of nature as a whole. और चौथा, जो फाइनल जो हमारा जो एंड है, उद्देश्य है नेचर का, वो उसको समग्र रूप से समझने में आ, मदद करते हैं। तो इस तरीके से कहता है कि चार चरणों में हमारी समझ होती है। पहली वो होती है कि कुछ लॉज होते हैं, उसके हिसाब से एम्पेरिकल लॉज हैं जिन्हें समझा जा सकता है ऑब्जर्वेशन के आधार पे, और उसी से हमारा एस्थेटिक और सौंदर्य जो है प्रकृति का हम समझ पाते हैं। दूसरा, कुछ जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो भी आपस में जो तालमेल है उनका, वो ऑब्जेक्टिवली पर्पजिव है, उसका कुछ मतलब उद्देश्य है जो हमारे तर्क से और समझ से परे है। Fourth, ultimately leads us to think final end of nature as a whole. तो उस और फोर्थ, इन सबको मिला के हम प्रकृति को समझने का प्रयास करते हैं। ये मनुष्य की प्रकृति की समझने की प्रोसेस है। First, reflecting judgments enable us to discover empirical laws of nature by leading us to regard nature as if it were the product of intelligent design. तो हमें लगता है कि कुछ ऐसे ऑब्जर्वेबल सिद्धांत हैं प्रकृति के जिन्हें हम समझ सकते हैं और उससे हमें ये हमारे दिमाग में हमारी एक समझ पैदा होती है। तो हम नेचर को इस तरीके से रिगार्ड करना शुरू करते हैं कि कोई इंटेलिजेंट डिज़ाइन है, ये कोई ये कोई बहुत ही बौद्धिक तरह का कोई निर्माण है प्रकृति, और वो उसका उत्पाद है, कोई कोई इसमें इंटेलिजेंट ऐसा क्रिएशन है, उसकी उसकी वजह से प्रकृति हमारे सामने है। We do not need reflecting judgement to grasp the priori laws of nature based on our categories. तो इसके लिए क्या है इसमें, तो कैंट कहते हैं कि हमें ज़रूरत नहीं है रिफ्लेक्टिव जजमेंट को ग्रेस्प द प्रियोरी लॉज। जैसे अमेरिकन इसको कहते हैं प्रियोरी, ब्रिटिश कहते हैं प्रायोराई। तो priori law of nature based on our categories such as every Every event has a cause. तो सबसे पहले हम, हमें इसको, आ, इसके लिए हमें कोई ज़्यादा रिफ्लेक्टिंग जजमेंट की ज़रूरत नहीं है कि हम, हमारी कुछ कैटेगरीज हमने बना रखी हैं उसके बाद प्रकृति के, जैसे हर जो इवेंट होती है उसका कोई कारण होता है। हमें लगता है कि कोई भी जो इवेंट है, कोई भी घटना है, उसका कोई कारण होता है जो पहले हमारी है, इसके लिए रिफ्लेक्टिंग जजमेंट की ज़रूरत नहीं, हम उसको पहले से अज्यूम करके चलते हैं। अ, जैसे, but in addition to these priori laws, nature is also governed by particular empirical laws. तो हमारा मानना यह है कि एक तो, एक तो होती है जिसके लिए हमारे कुछ एम्पेरिकल स्टडी की हमें ज़रूरत नहीं होती, जैसे किसी चीज़ का कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है, एक बेसिक समझ है। दूसरा इसके साथ साथ to these priori laws, priori laws वो होते हैं जिसे हम पहले से ही मान के चलते हैं प्राथमिक तौर पे। आ, उसके तो एक तरफ तो है आपके प्रियोरी लॉज जिसको हम अज्यूम कर लेते हैं कि भैया ये तो है ही ऐसा, ये तो, ये तो ऐसा ही होता है। दूसरा एम्पेरिकल लॉज भी होते हैं जो हमें ऑब्जर्वेशन से, अध्ययन से पता लगते हैं, such as the fire causes smoke, जहाँ पे लॉजिक इन्वॉल्व होता है कि, अ, फायर की वजह से धुआँ होता है, which we can not know without consulting experience, जिसको हम अनुभव को कंसल्ट किए बिना ही हम समझें। एक तो देखिए प्रियोरी लॉज होते हैं जो प्रकृति ने हमें दिए हैं, दूसरे हमारे ऑब्जर्वेशन है, जैसे मनुष्य ने आग से पहले मनुष्य को आग का कोई अनुभव नहीं था, तो आग को देखने के बाद मनुष्य का अनुभव हुआ कि आग की वजह से धुआँ होता है। To discover these laws we must form hypothesis, तो हमें कुछ परिकल्पनाएं करनी होती हैं। ये जो आपके एम्पेरिकल लॉज होते हैं उनको समझने के लिए हमें एक परिकल्पना करनी, एक हाइपोथेसिस करनी होती है। एंड डिवाइस एक्सपेरिमेंट, और कुछ एक्सपेरिमेंट हमें, अ, निर्मित करने होते हैं on the assumption that nature is governed by empirical laws that we can not can grasp. फिर हम एक हाइपोथेसिस बनाते हैं, फिर हम ये कहते हैं, हम ये मानते हैं, अज्यूम करते हैं कि नेचर है वो कुछ एम्पेरिकल लॉज से चलती है, गवर्न उससे, उससे, उससे शासित होती है, दैट वी कैन ग्रेस्प, जिसको हम समझ सकते हैं। Reflecting judgement makes this assumption through its principle to regard nature as purposive. और जो रिफ्लेक्टिंग जजमेंट है वो इस अजम्पशन को किस तरीके से बनाता है, आ, कि नेचर एक का कोई उद्देश्य होता है, नेचर पर पर्पजिव है, डिटरमाइंड है, नेचर का कोई तयशुदा काम है फॉर आवर अंडरस्टैंडिंग, हमारी समझ के लिए, which leads us to treat nature as if its empirical laws were designed to be understood by us. तो और दूसरा फिर हमें ये समझ में आता है कि इसके एम्पेरिकल लॉज इस तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं कि उसको मनुष्य का समझने का प्रयास करे।
मनुष्य का वो जीवन का उद्देश्य है। Since this principle only regulates our cognition, चूँकि ये जो सिद्धांत है ये हमारे कॉग्निशन को, हमारी बौद्धिकता को ही को रेगुलेट करता है, नियंत्रित करता है, but is not constitutive of nature itself, लेकिन ये नेचर का कॉन्स्टिट्यूटिव पार्ट नहीं होता, ये नेचर का हिस्सा नहीं होता। This does not amount to assuming that nature really, देखिए अमाउंट टू के बाद हमेशा जेरंड आएगा, अमाउंट टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी, ये, ये ग्रामर का एस्पेक्ट है। This does not amount to, amount to का मतलब फ्रेजल वर्ब होता है, अर्थ होना है, मतलब होना। अज्यूमिंग, इसका कतई अर्थ ये नहीं है कि हम ये मान लें that nature really is product of intelligent design, कि नेचर जो है वो कोई इंटेलिजेंट डिज़ाइन का प्रोडक्ट, प्रोडक्ट है। Which according to Kant we are not justified in believing the theoretical grounds, जिसे हम थियोरेटिकल ग्राउंड पे uh, अगर इसको मानते हैं तो ये क्या है, uh, ये, ये न्यायोचित नहीं होगा। तो कैंट के अनुसार ये कतई न्यायोचित नहीं है। अब देखिए, पहले तो कैंट की समझ क्या कहती है, कैंट की समझ बेसिक कहती है कि हम इन चार चरणों में हम प्रकृति को समझते हैं। तो हम, हम पहले बात तो ये मानते हैं कि प्रकृति के कुछ लॉ होते हैं जिन्हें मनुष्य अपने अध्ययन से समझ सकता है, उसके आधार पे हम एक परिकल्पना करते हैं, फिर हम कुछ मान्यताएँ अजम्पशंस बनाते हैं, वो अजम्पशन गलत भी हो सकते हैं, और उन अजम्पशन के आधार पे हम ये तय करने की कोशिश करते हैं कि नेचर पर्पजिव है, ये कोई उद्देशात्मक चीज़ है, इसका कोई उद्देश्य है, ये डिटरमाइंड है, और मनुष्य की ड्यूटी है कि उसको वो समझ ले, वो नेचर के लॉ बने इस तरीके से कि मनुष्य उसको समझ पाए। लेकिन ये सारा का सारा खेल हमारी बुद्धि का है, इसका प्रकृति से कोई लेना देना नहीं, कैंट का ये कहना है। तो कैंट का कहता है कि थ्योरेटिकल ग्राउंड पे हम ये माने तो ये न्यायोचित नहीं होगा। Rather it amounts only to approaching nature in the practice of science. और इसके विपरीत क्या होता है, नेचर को हम आ, को का अर्थ ये है कि हम इसको प्रैक्टिस ऑफ साइंस के तौर पे अप्रोच कर रहे हैं, as if it were designed to be understood by us. कि साइंस, देखिए किसी भी चीज़ की हाइपोथेसिस करना, अजम्पशन करना, फिर उस पर एक्सपेरिमेंट करना, ये साइंस का प्रोसेस है। तो ये कहता है कि ये इसको, ये प्रैक्टिस ऑफ साइंस है, इसका प्रकृति से कोई लेन देना नहीं है। और हम ये, और ये हम प्रैक्टिस इसलिए करते हैं कि हमें लगता है कि प्रकृति के जो लॉज हैं वो हमारे समझने के लिए बनाए गए हैं। We are justified in doing this because it enables us to discover empirical laws of nature. और हम ये इसलिए मानते हैं कि हमारी मदद करता है प्रकृति के जो ऑब्जर्वेशनल जो लॉज हैं उसको समझने में। But it is only a regulative principle of reflective judgement. लेकिन ये जो है रेगुलेटिव प्रिंसिपल है रिफ्लेक्टिव जजमेंट का, नॉट जेन्युइन थ्योरेटिकल नॉलेज। ये कोई जेन्युइन थ्योरेटिकल नॉलेज ये हम समझते हैं।
That nature is purposive in this way कि नेचर इस तरीके से पर्पजिव होती है कि वो चाहती है कि हम उसको डिस्कवर करें, लेकिन ये ज़रूरी नहीं सही हो। Second, Kant thinks that aesthetic judgment about both beauty and sublimity, और सेकंड कैंट ये मानता है कि एस्थेटिक जजमेंट, एस्थेटिक होते हैं सौंदर्य से संबंधित हमारे जो जजमेंट हैं, अबाउट बोथ ब्यूटी सुंदरता के और सबलिमिटी वैभव या गौरव किसी भी चीज़ का, उसको हम सब सबलाइम बनता है, गौरवशाली होता है, उसको हम सबलाइम वैभव किसी भी चीज़ का समझने के लिए involves a kind of of purposiveness. हाँ, इतना ज़रूर है कि एस्थेटिक जजमेंट जो है वो भले ही वैभव के लिए हो, सुंदरता के लिए हो, उसमें एक, उसमें एक प्रायोजन होता है। And that the beauty of nature in particular suggests to us that nature is hospitable to our end, कि प्रकृति की जो सुंदरता है वो ये, ये, ये सजेस्ट करती है हमें कि nature is hospitable to our ends, जो प्रकृति है वो हमारे जो एंड्स है, हमारे उद्देश्य हैं, उनको लेके हॉस्पिटेबल है, यानी उनको जगह प्रदान करती है, यानी उनके लिए पॉजिटिव है। अकॉर्डिंग टू एस्थेटिक थ्योरी, सुंदरता की थ्योरी के अनुसार, ये थ्योरीज हैं, एम्पेरिकल लॉ की थ्योरी, एस्थेटिक की जो है सौंदर्य की जो थ्योरी है, वी जज objects to be beautiful not because they gratify our desires, since aesthetic judgement are disinterested. हम ऑब्जेक्ट्स को इसलिए जज नहीं करते क्योंकि वो हमारी इच्छाओं को संतुष्ट करते हैं, जो कि एस्थेटिक जो जजमेंट होते हैं वो डिसइंटरेस्टेड होते हैं, उसमें हमारा कोई, हम नहीं चाहते उससे कुछ भी। डिसइंटरेस्टेड का मतलब है हम रुचि ना लें तो भी वो सुंदर है तो वो सुंदर ही है। But rather because apprehending their own stimulates, apprehending their form stimulates what he calls the harmonious free play of our understanding and imagination. जबकि सुंदरता का क्या है, वो ये कहते हैं कि वो हमें उत्तेजित करती है, हारमोनियस फ्री प्ले है of our understanding and imagination. हमारी इमेजिनेशन और जो हमारी जो कल्पना और हमारी जो समझ है उसकी जो हारमोनियस जो फ्री प्ले है उसको स्टिमुलेट करता है, in which we take a distinctively aesthetic pleasure, जिससे हमें सौंदर्य का आनंद प्राप्त होता है। तो ये कह रहा है कि सौंदर्य का आनंद चीज़ों में नहीं होता, सौंदर्य का आनंद जो हमारे दिमाग का जो फ्री प्ले है, हमारी कल्पना का और हमारी जो समझ है उसका। So beauty is not property of objects. तो इस तरीके से चीज़ों में, ऑब्जेक्ट्स में ब्यूटी नहीं होती, but a reflection between their form and the way our cognitive faculties work. तो ये क्या करता है, ये आपसी संबंध है किस चीज़ का, देयर फॉर्म, उनका जो प्रारूप है, एंड हमारा जो कॉग्निटिव फैकल्टीज, जिस तरीके से हमारी समझ काम करती है, उसके बीच का जो संबंध है, उसकी वजह से हमें कोई चीज़ सुंदर नज़र आती है।
तो यहाँ पे कैंट क्या कह रहे हैं? कैंट कह रहे हैं कि किसी भी वस्तु में, ऑब्जेक्ट में रूप होता है, उसका एक प्रारूप है। सुंदर का वो हमारे दिमाग का खलल है, सुंदर कुरूप हमारे दिमाग का समझ है। और जिस तरीके से जो फ्री प्ले होता है, फ्री प्ले का मतलब ऐसा आपसी जो तालमेल जो हम कंट्रोल नहीं करते, किसका, हमारी इमेजिनेशन का, परिकल्पना का और हमारी समझ का, किस तरीके से हम चीज़ों को समझते हैं। अच्छा, कॉग्निटिव फंक्शन होता है जिस तरीके से हम चीज़ों को समझते हैं। Yet we make aesthetic judgments that claim intersubjective validity because we assume that it is a common sense that enables all human beings to communicate aesthetic feelings. फिर भी हम एस्थेटिक जजमेंट लेते हैं दैट क्लेम इंटरसब्जेक्टिव, कि वो इंटरसब्जेक्टिव वैलिडिटी है उनकी, यानी कि जो हमारे जो आ, हमारे जो जो लॉजिक हैं उनके बीच का जो वैलिडिटी है उसको, बिकॉज वी अज्यूम, क्योंकि हम ये मानते हैं there is a common sense, कि कोई कॉमन सेंस नाम की चीज़ होती है that enables all human beings to communicate aesthetic feelings, जो सभी के सभी मनुष्य को एस्थेटिक फीलिंग्स को अभिव्यक्त करने में मदद करता है। Beautiful art is intentionally created to stimulate this universally communicable aesthetic pleasure. और जो सुंदर जो कलाकृतियाँ हैं वो इसी जो हमारा जो दिमाग का खलल है, हमारा जो नेचुरल प्रोसेस है, उसका जो फ्री प्ले है, उसको उत्तेजित करने के लिए बनाई जाती है। Although it is effective only when it seems unintentional, हालांकि ये तभी प्रभावी होती है जब ये उद्देश्य रहित होती है, अनइंटेंशनल होती है। Natural beauty however is unintentional, प्राकृतिक सौंदर्य अनइंटेंशनल होता है। ओके, तो कैंट क्या कहते हैं श्रीमान कि चीज़ों में अपनी कोई ऑब्जेक्टिविटी नहीं, वो कोई सब्जेक्टिविटी नहीं होती, चीज़ों में फॉर्म होती है और हमारा जो दिमाग की इमेजिनेशन है उसका जो फ्री प्ले है किसके साथ, हमारी समझ के साथ, उससे हमें कोई चीज़ सुंदर या रूप या कुरूप प्रतीत होती है और उसी को स्टिमुलेट करने के लिए, हमारी इमेजिनेशन को और समझ को स्टिमुलेट करने के लिए जो आपका सुंदर कलाकृतियाँ गढ़ी जाती हैं, क्योंकि वो स्टिमुलेट करने के उद्देश्य से गढ़ी जाती हैं। और दूसरा, और जो प्राकृतिक ब्यूटी है उसका जो हमारा एस्थेटिक सेंस होता है वो अनइंटेंशनल होता है, उसमें कोई उद्देश्य नहीं होता। Natural beauty however is unintentional, प्राकृतिक सौंदर्य अनइंटेंशनल होता है, उसका अपना कोई उद्देश्य नहीं है। Landscapes do not know how to stimulate the free play of our cognitive faculties. जो हमारा जो लैंडस्केप है हमारे सामने, जो भूदृश्य हमें दिखाई देता है, उसको नहीं पता कि कैसे स्टिमुलेट करें हमारी समझ को और हमारी समझने वाले जो संकाय हैं दिमाग के उनको। And they do not have a goal of giving us aesthetic pleasure, ना ही प्रकृति का कोई ऐसा उद्देश्य होता है जो हम कि वो हमें एस्थेटिक प्लेजर दे, सौंदर्य का आनंद दे, प्रकृति प्रकृति है। In both cases then beautiful objects appear purposive to us because they give us aesthetic pleasure. तो हमें जो सुन, जो ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट्स हैं वो इसलिए हमें प्रासंगिक या प्रायोजित नज़र आते हैं क्योंकि हमें वो सौंदर्य का आनंद देते हैं। And free play of our faculties, और हमारे दिमाग के जो फ्री प्ले है उसको स्टिमुलेट करते हैं। But they also do not appear purposive, लेकिन वो पर्पजिव अपीयर भी नहीं होते because they either do not do और not to seem to do it intentionally. इसलिए वो क्योंकि उनका कोई वो इंटेंशनली हमारे हमें स्टिमुलेट नहीं कर रहे होते, इसलिए वो पर्पजिव अपीयर भी नहीं होते। तो इसमें एक ये डाइकोटोमी विरोधाभास दर्शा रहा है कि किसी को हमें ऑब्जेक्टिव, कई किसी किसी व्यक्ति को ये पर्पजिव इन प्रायोजित इसलिए अपीयर होते हैं कि वो हमारे फ्री प्ले को स्टिमुलेट करते हैं दिमाग के। कुछ कुछ को अपीयर पर्पजिव इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि वो अनइंटेंशनली ये कर रहे होते हैं, समझ रहे? तो इसमें ये डाइकोटोमी है मनुष्य की। Kant recalls, calls this relation between our cognitive faculties and formal qualities of the object that we judge to be beautiful subjective purposiveness, और इसको हम सब्जेक्टिव पर्पजिवनेस कहते हैं, इसको सब्जेक्टिव प्रायोजन कह सकते हैं, क्योंकि सब्जेक्टिव प्रायोजन इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें हमारे तर्क और हमारी फीलिंग शामिल है। जहाँ पे हमारी फीलिंग शामिल हो जाती हैं चीज़ें सब्जेक्टिव हो जाती हैं, और जहाँ पे हमारी फीलिंग शामिल नहीं होती चीज़ें ऑब्जेक्टिव रहती हैं। इसीलिए सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव स्टडी एक दिन मैंने पहले भी बताया था। Although it is very subjective, हालांकि ये बहुत ही सब्जेक्टिव है, the purposiveness exhibited by natural beauty is particular may be interpreted as a sign that nature is hospitable to our moral interest. इसलिए हमें लगता है कि प्रकृति हमारे जो, जो नैतिक हित हैं या जो नैतिक रुचियां हैं उनको, उनके लिए हॉस्पिटेबल है, उनके लिए अच्छी है। Moreover Kant also interprets that experiment of sublimity of in nature, जो वैभव होता है इन्वॉल्विंग पर्पजिवनेस, कि अनुभव जो होता है प्रकृति का, कि जो वैभव का, आज इन्वॉल्विंग पर्पजिवनेस, ऐसा लगता है कि उसमें पर्पजिवनेस इन्वॉल्वमेंट है, प्रायोजन इन्वॉल्व इन्वॉल्व है। But in this case it is not so much the purposiveness of nature as our own purpose और vocation as moral beings that we become aware of in the experience of sublime, in which the size and power of nature, uh, size and power of nature stands in vivid contrast to superior power of our reasons. तो इस तरीके से हमें क्या होता है कि प्रकृति जो हमेशा ही आ, कितना भी हम इसको ऑब्जेक्टिव समझें, वो हमारा जो रीजन ऑफ पावर है उससे कहीं ज़्यादा वैभवशाली सबलाइम होती हैं, और इसीलिए वो हमें विपरीत भी दिखाई पड़ती है।
So this is again you know Kant is a very good philosopher very intelligent philosopher तो इसका मैं थोड़ा सम अप कर देना देता हूँ, ये क्या कहना कहना चाह रहा है। ये कहना चाह रहा है कि जो प्रकृति का जो वैभव है उसको हम जो मानते हैं प्रायोजन है, इसके हम दो तरीके से समझते हैं। एक तो हम ये मानते हैं कि प्रकृति के कुछ लॉज होते हैं जिन्हें हमें प्रकृ इसलिए डिज़ाइन किया प्रकृति ने ताकि मनुष्य उसको समझे। दूसरा ये कहता है कि इसमें जो प्रकृति में होती है, दूसरा जो इसका कहता है, हमारी दूसरी जो समझ है वो ये कहती है कि ये अनइंटेंशनल है, प्रकृति का कोई अपना प्रयोजन नहीं है। और सच भी यही है, जो भी चीज़ें हम परसीव करते हैं, जो भी चीज़ें हम देखते हैं, उसमें हमारा सब्जेक्टिव इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा होता है, उसकी वजह से हम उसको वैसे परसीव करते हैं। अब आपके सामने ये क्लास चल रही है, अब इसमें दो तरह का स्टूडेंट इसको देख रहा है, जो दोनों तरह का ही सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव स्टडी है। एक वो स्टूडेंट है वो समझने की कोशिश कर रहा है कि यार ये क्या है, वो अपनी फीलिंग्स को इसे हटा के देख रहा है। और दूसरा जो स्टूडेंट है जिसको अभी भी पजल्ड है कि मैं क्या बता रहा हूँ, वो उसको सब्जेक्टिवली देख रहा है क्योंकि उसमें उसकी थॉट एंड प्रोसेस इन्वॉल्व है। सो, जब भी हम किस प्रकृति को देखते हैं तो प्रकृति में जो सौंदर्य हमें दिखाई देता है वो हमारे दिमाग की इमेजिनेशन का और अंडरस्टैंडिंग का फ्री प्ले है। ऑब्जेक्ट का, प्रकृति का, लैंडस्केप का ऐसा कोई उद्देश्य नहीं है। वो हमें स्टिमुलेट कर सकती है, अनइंटेंशनली करती है। जबकि कला जो बनाई जाती है, संगीत है, कला है, वो अप्राकृतिक इंटेंशनली हमारी जो ये जो फ्री प्ले है उसको स्टिमुलेट करने के लिए बनाया जाता है। तो मैसेज ये है, जो कलाकृतियाँ होती हैं, जो मनुष्य निर्मित होती हैं, उनका प्रयोजन होता है, वो पर्पजिव होती हैं, जबकि नेचर का अपना कोई पर्पजिवनेस नहीं होता। वो हमारी इमेजिनेशन और हमारा जो समझ है उसके फ्री प्ले की वजह से ऐसा हमें प्रतीत होता है। Thank you so much. Share करिए, सब्सक्राइब करिए। Very typical, very complex, but objective अध्ययन करना शुरू कर दीजिए किसी भी चीज़ को, अपनी भावनाओं को निकाल के चीज़ किसी भी चीज़ को समझने का प्रयास करिए। तो कई बार फिलोसॉफी हमें बड़े ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स पे ले आती है, जहाँ पर अगर किसी भी चीज़ को आप सब्जेक्टिवली समझना चाहेंगे, उसको मैं बचपना कहूँगा क्योंकि आप उसमें अपनी फीलिंग इन्वॉल्व कर रहे हैं और वहाँ पे ओपन माइंड होकर आप किसी चीज़ को ऑब्जर्व नहीं कर रहे। और जब जो ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन है वो ये होता है कि let me see what in it, कि इसमें है क्या, एक बार मैं अपनी फीलिंग्स को मैं समझूंगा नहीं समझूंगा बाद की बात है, let me try to understand what it is, तो उसको हम कहते हैं objective understanding. Thank you so much, may God bless you all. नमस्कार, राम राम सा।